Good afternoon dear students आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन आंसर्स जो हमने पोइम का परसों की थी और कल उसकी समरी की थी। आज हम उसके क्वेश्चन आंसर्स करने जा रहे हैं। पहला उसका क्वेश्चन है इन इन व्हाट वे पहला क्वेश्चन आप पढ़ेंगे in what way are the blossoms pledges of the fruitful tree बोलते हैं कि किस तरह से, किस वे से जो ब्लॉसम्स हैं, जो कलियाँ होती हैं नई नई कलियाँ पंखुड़ियाँ, कलियाँ होती हैं, वो किस तरह से प्लेजेस हैं एक फ्रूटफुल ट्री के लिए। प्लेजेस होता है एक प्रॉमिस एक एश्योरेंस कि हाँ इसके बाद इस पेड़ पे फ्रूट आने ही आने हैं, ठीक है? तो किस तरह वो एक प्लेज बनते हैं, एक प्रॉमिस होते हैं फ्रूटफुल ट्री के लिए। तो इसका आंसर है the blossoms are the pledge of the fruitful tree because it is these blossoms who are responsible to bear fruits for a tree. बोलते हैं कि ब्लॉसम जो हैं वो इस तरह से प्लेजेस हैं, वो इस तरह से उनकी एश्योरिटी है फ्रूटफुल ट्रीज़ की, क्योंकि जो ये ब्लॉसम्स है इन इनकी वजह से ही जो ये कलियाँ हैं जो रिस्पॉन्सिबल होती हैं एक पेड़ के लिए कि इस बार आप में फ्रूट्स आएँगे ही आएँगे। ये जितने एक पेड़ के ऊपर ब्लॉसम, जो एक पेड़ जितने उसके ऊपर कलियाँ खिली होंगी उतने ही उस पर फ्रूट्स भी आते हैं, क्योंकि फ्रूट्स से पहले हमेशा कलियाँ ही होती हैं। So they bloom for a short period of time, लेकिन वो खिलते हैं कुछ टाइम के लिए, short period of a time के लिए। फेड अवे, फिर ख़त्म हो जाते हैं, एंड फॉल डाउन, और नीचे गिर जाते हैं, to give rise to a healthy fruit, ताकि एक अच्छा सा हेल्दी फ्रूट, एक खूबसूरत हेल्दी फ्रूट जो है, अच्छी किस्म का फ्रूट उस पर उग सके उस पेड़ पर, ठीक है। तो that is why the blossoms are the pledge of the fruitful tree. किस तरह से एक उम्मीद होता है ब्लॉसम जो हैं, जब एक पेड़ पर नई नई कलियां खिलती हैं, वो उस फ्रूट ट्री के लिए, जो उस फ्रूटफुल ट्री के लिए क्या होता है, एक विश्वास होता है, एक भरोसा होता है कि नहीं, आज मेरे पेड़ पर बहुत सी कलियां खिली हैं, इसका मतलब आज मेरे पेड़ पर फल भी बहुत उगेंगे। Now the second question is, what is the poet's wish about blossoms. लेकिन पोइट की एक ख्वाहिश है, उसकी एक विश है, किसके रिगार्डिंग, ब्लॉसम्स के लिए। वो ये भी चाहता है कि फ्रूटफुल ट्री को तो उम्मीद है कि हाँ इस बार मेरे ऊपर अच्छे फल उगेंगे, लेकिन पोइट्स पोइट की क्या ख्वाहिश है ब्लॉसम्स के रिगार्डिंग, उसको वो क्या चाहता है कि ब्लॉसम जो है कि वो कितनी देर रहें, कितनी देर ना रहें। तो इसका आंसर है the poet wishes The poet wish the blossoms to stay for a long time. बोलते हैं पोइट की जो ख्वाहिश है, पोइट की जो चाहत है वो ये है कि ब्लॉसम जो हैं वो काफ़ी देर तक पेड़ों पर लगे रहें, पेड़ों पर ही रहें, ब्लूम खिले मतलब खिल खिलाते रहें, विद अ ब्यूटीफुल स्माइल, हँसते हुए मुस्कुराते हुए वो उसके ऊपर, पेड़ के ऊपर खिलखिलाते रहें। And then make its way to death, और उसके बाद वो ख़त्म हो जाएँ। लेकिन कुछ देर के लिए, कुछ ज़्यादा देर के लिए वो रहते हैं, कुछ कम टाइम के लिए वो एक महीना रहते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, पोइट जो है वो चाहता है कि वो उससे भी ज़्यादा टाइम के लिए पेड़ों पर खिलखिलाते रहें। Now the third question is, what does the poet, what does the poet mean by saying why do you fall so fast? Poet का क्या कहने का मतलब है जब वो उनको बोलता है कि आप इतनी तेज़ी से क्यों गिरते हो? क्या मकसद है पोइट के कहने का ये कि आप इतनी जल्दी क्यों गिर जाते हो? बाय सेइंग ये वर्ड्स, ये जो सेंटेंस है why do you fall so fast, the poet means say that the blossoms live for a short span of time and fade away and fall down within no time. उनका ये कहने का मतलब है कि ब्लॉसम जो हैं, जो ये कलियाँ हैं, ये बहुत ही आ, मतलब शॉर्ट स्पेन ऑफ टाइम के लिए रहती हैं और उसके बाद मुरझा कर फिर नीचे गिर जाती हैं, लेकिन कुछ ही विद इन नो टाइम, कुछ ही पलों के लिए ये, आ, कुछ ही दिनों के लिए ये पेड़ पर रहती हैं। दैट इज़ वाई कि पोइट का यही मतलब है इस कहने का कि ब्लॉसम जो है कि वो खिलते हैं, जैसे ही खिलते हैं और फिर उसके बाद जल्दी ही मुरझा के नीचे गिर जाते हैं और ख़त्म हो जाते हैं। तो fourth question is, why does the poet compare human life to blossoms? देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हर एक पोएम का एक थीम होता है, एक मकसद होता है पोइट का वो पोएम लिखते टाइम, और इसी तरह इस पोएम को भी, पोएम का भी एक थीम है, एक सेंट्रल आइडिया है इस पोएम का, जो कि हम, हमें ये बताता है कि जो इंसान है वो भी इमॉर्टल नहीं है। No nothing, all the living things are immortal. यहाँ पर कोई भी हमेशा रहने के लिए नहीं आया है, ठीक है। Why does a poet compare human life, और इस तरह से पोइट ने ह्यूमन लाइफ को क्यों ब्लॉसम्स के साथ कंपेयर किया है? The poet compares human life to the blossoms because they also fade away when getting old and ultimately move into a grave after death. क्योंकि इंसान भी ह्यूमन बीइंग्स भी क्या करते हैं, वो भी ब्लॉसम्स की तरह खिलते हैं, खिल के जैसे उगते हैं फिर खिलते हैं और खिल के वो मुरझा जाके मुरझाते हैं और फिर वो भी ओल्ड हो जाते हैं, पुराने हो जाते हैं और अल्टीमेटली लास्ट में कहाँ जाते हैं, वो भी कब्र में, ग्रेव में, मिट्टी में ही मिल जाते हैं मरने के बाद। Although they have no longer life, हाँ उनकी भी लॉन्गर लाइफ नहीं है ब्लॉसम्स से, लोगों की भी लाइफ उतनी ही है जितनी ब्लॉसम्स हैं, but they also die with the passage of time. लेकिन इंसान भी अपने टाइम के साथ साथ, इंसान भी जब उसका वक्त आता है वो भी गुजर जाता है। ठीक है, तो इसका कहने का मतलब है कि इन इसने पोइट ने ब्लॉसम्स और ह्यूमन लाइफ को इसलिए कंपेयर किया है क्योंकि वो भी इस धरती पर, इंसान भी इस धरती पर आया है, पैदा होता है, पैदा होके वो भी अपने लाइफ टाइम तक जितना उसको जितनी उसकी ज़िंदगी होगी उतनी देर तक वो रहता है, फिर वो भी मुरझा के ख़त्म होके वो भी ज़मीन में मिल जाता है। इसी तरह ब्लॉसम्स भी उगते हैं और फिर खिलते हैं और फिर वो भी ज़मीन में मिल जाते हैं। Now the fifth question is, name some name some blossoming trees in the state of J and K. कुछ ऐसे ट्रीज़ बताइए जे एंड के में, though we belong to J and K, तो कुछ ऐसे कुछ ऐसे पेड़ बताइए जो कि फ्रूट्स बनाते हैं, फ्रूट बेयरिंग ट्रीज़ होते हैं, जो कि फ्लावर्स, पहले तो उसमें फूल आते हैं और उसके बाद उसमें फ्रूट्स आते हैं, जैसे अप्रैल के महीने में। अब आपको पता ही होगा, जैसे एप्पल का पेड़ हो गया, एप्पल ट्रीज़ हो गए, एप्रिकॉट ट्रीज़ हो गए, चेरी ट्रीज़ हो गए, पेयर ट्रीज़ हो गए, एप्पल, सेब, एप्रिकॉट और चेरी के, ठीक है, और पेयर के, नाशपाती के, आड़ू के, सेब के, आर द ब्लॉसमिंग ट्रीज़. ये सब क्या है, ब्लॉसमिंग ट्रीज़ है। इन सब में पहले फूल उगते हैं और उसके बाद उसमें क्या इसको बोलते हैं, फ्रूट निकलते हैं। These trees shed their flowers to give rise to fruits. और ये सब ट्रीज जो हैं ये अपने फ्लावर्स को नीचे गिराते हैं, पहले इसमें से फ्लावर्स नीचे गिरते हैं और उसके बाद उसमें फ्रूट्स आ जाते हैं। आपने खुद भी देखा होगा, जितने एक पेड़ पर फूल खिले होंगे उतने ही उसमें फिर वहाँ पे फ्रूट्स भी आते हैं। आपके पास सेब का पेड़ भी होगा, नाशपाती भी होंगे, सब कुछ होगा। तो ये इसी आपने देखा भी होगा कि वो जितने भी पेड़ हैं उसमें पहले फूल आते हैं और उसके बाद उसमें फूल गिरते हैं और उसके बाद उसमें फ्रूट भी बहुत अच्छे आते हैं। ठीक है, तो इसके बाद आपका सिक्स क्वेश्चन आ गया।
What is pity referred to in the second stanza? Pity का क्या मतलब है? सेकंड स्टेंजा ऑफ पोएम में एक वर्ड पिटी आया हुआ है, उसका क्या मतलब है कि पिटी किसको रहम करना है? ब्लॉसम्स हैं, पेड़ पे उगते हैं फ्लावर्स, मतलब छोटे छोटे फ्लावर्स उगते हैं और उसके बाद आपके फ्रूट्स आते हैं, तो इसमें पिटी का क्या काम है? तो pity in the second stanza of the poem means the disappointment and is referred to as the withering away of the blossoms. Pity means दया आना, रहम आना। तो पोइट को उस टाइम पे फील होता है, डिसअपॉइंटमेंट होती है, उसको बड़ा दुख होता है, निराश हो जाता है कि जैसे ही वो ब्लॉसम्स को गिरते हुए, मुरझाते हुए देखता है, विदरिंग अवे, विदरिंग अवे हो गया मुरझा जाना। जैसे ही वो पेड़ फूलों से भरा हुआ पेड़, पूरा सेब का पेड़ हो, एप्रिकॉट का हो, चेरी का हो, पेयर का हो, तो ये सब पेड़ जब इस पर फूल उगे होते हैं ये बहुत ही सुंदर लगते हैं। लेकिन पोइट को यही निराशा हो जाती है, यही डिसअपॉइंटमेंट हो जाता है कि ये फूल जब गिरते हैं तो पेड़ बिल्कुल सूना सा लगता है, दो कि वो फ्रूट्स से भरा हुआ होता है लेकिन उन फ्लावर्स का अलग ही शो होता है। Here, here the poet is disappointed and sorry to say that nature has brought the blossoms to die after showing their worthy life. यहाँ पर उन्होंने बोला है कि जो नेचर है, जो कुदरत है, ठीक है, जो प्रकृति है, उन्होंने क्या किया है कि मुझे बड़ा दुख होता है, मैं बड़ा डिसअपॉइंट फील करता हूँ कि नेचर जो है उन्होंने फ्लावर्स को किस लिए लाया होता है ज़मीन पर, किस लिए पेड़ों पे उगाते हैं, मरने के लिए। जब वो अपना ब्यूटीफुल सा लाइफ, ब्यूटीफुल सा ग्लो दिखाकर, ब्यूटीफुल सी ज़िंदगी जीकर कुछ दिनों के लिए ही, लेकिन ब्यूटीफुल होती है वो लाइफ, बड़ी सुंदर ब्लूमिंग लाइफ होती है, और उसके बाद वो मुरझा कर गिर जाते हैं। तो मुझे यहाँ पर उनके ऊपर बड़ा, अ, कुदरत के ऊपर बड़ा रहम आता है, बड़ा, अ, एक तो निराशा भी होती है लेकिन उसके ऊपर दया भी आती है कि अगर इनको मरना है तो फिर उगाते क्यों, उगते क्यों हैं, लेकिन अगर उगते हैं तो फिर रहते क्यों नहीं हैं, कुछ देर के लिए रहते क्यों नहीं हैं। ठीक है, तो ये हो गए आपके, अ, सिक्स क्वेश्चंस। ठीक है, इसके बाद आपके पोएम में एक लिटरेस-, लिटरेरी डिवाइस आता है जिसको आपने पोएम में हमारा आता है रिदमिक है, पर्सोनिफिकेशन है, मेटामॉर्फ्स यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पर हम पढ़ेंगे पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? किसी चीज़ को किसी ह्यूमन क्वालिटी के साथ रिप्रेजेंट करना, ठीक है, पर्सोनिफिकेशन। ठीक है, तो ये हम पढ़ेंगे। तो इसका आप देखिए, इसमें आपको क्वेश्चन भी आया, पहले सबसे प-, पहले पता होना चाहिए आपको कि पर्सोनिफिकेशन होता क्या है। तो personification, it is the representation ठीक है? Personification is the representation of an abstract quality as human, a representation of an abstract. जैसे हम किसी चीज़ को हम ह्यूमन बीइंग से कंपेयर करते हैं कोई क्वालिटी के साथ या कोई नोशन होती है, जैसे क्वालिटी या नोशन, जैसे हम बोलते हैं कि फ्लावर्स ब्लूम कर रहे हैं, जैसे इंसान धरती पर आता है, पैदा होता है और पैदा होकर अपनी ज़िंदगी गुजार के फिर मिट्टी में मिल जाता है। और इसी तरह जो फ्लावर्स हैं वो भी उगते हैं, पैदा होते हैं, कुछ दिनों ज़िंदा रहते हैं और वो भी फिर मिट्टी में मिर मुरझा कर ख़त्म हो जाते हैं। Especially in art of literature, art और लिटरेचर। आर्ट और लिटरेचर में मीन्स जैसे हम कोई पोएम लिखते हैं या हम कोई स्टोरी लिखते हैं, उसमें हम बहुत सारे इन पर्सोनिफिकेशंस का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब इसमें हमें देखना है कि यहाँ इस पोएम में पोइट ने पर्सोनिफिकेशन का इस्तेमाल कहाँ पर किया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले इसका क्वेश्चन है what is personified in the poem. अब हमें देखना है इस पोएम में पोइट ने किन चीज़ों को पर्सोनिफिकेशन किया है, मीन्स उन्होंने किस चीज़ को ह्यूमन बीइंग के साथ कंपेयर किस चीज़ के साथ किया हुआ है, ठीक है। तो आपका आंसर है since the poem is about life and death. मैंने आपको पहले ही बताया जब भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं तो उसमें यही चीज़ होता है कि आ, हर एक पोएम का एक थीम होता है, ठीक है। तो इसमें भी यही एक थीम था कि ये पोएम जो थी it is about life and death, ठीक है। ईदर ऑफ द ब्लॉसम्स और ह्यूमन लाइफ, चाहे वो ब्लॉसम्स हो, चाहे वो कलियाँ हों, फूल की कलियाँ हों या ह्यूमन लाइफ हो, चाहे वो इंसान की ज़िंदगी हो, ठीक है। फ्रूटफुल पेड़ पे ब्लॉसम्स होते हैं, छोटी छोटी कलियाँ खिलती हैं, छोटे छोटे फ्लावर्स उगते हैं, ब्लूम करते हैं। या इसी तरह ह्यूमन लाइफ में भी है, छोटा सा बेबी आता है दुनिया में, फिर वह आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होके फिर एकदम से वो भी अपनी ज़िंदगी गुजार के जितना उसका लाइफ टाइम होता है उतनी गुजार के वो भी मिट्टी में मिल जाता है। It means all the living things जो हैं वो यहाँ पर इमॉर्टल हैं, ठीक है। We may say that life and death, both humans and blossoms are personified in the poem. हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर ज़िंदगी और मौत, लाइफ और death, both humans and blossoms are personified in the poem. दोनों को ह्यूमंस और ब्लॉसम्स के साथ पर्सोनिफाइड किया गया है, ठीक है। तो ये आपकी पोइम थी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पोइम आएगा, तो तब तक आप लोग इस पोइम के क्वेश्चन आंसर्स नोट डाउन कीजिए, ओके। तो आफ्टर दैट हम लोग okay, stay से होम, स्टे सेफ।